लोकसभा चुनाव 2024 के पहले चरण में nagpur में मतदान हुए थे और जिसके नतीजे आज आ गए हैं, आना शुरू है ऐसा भी कह सकते हैं। हम देख रहे हैं कि लगातार पोस्टल मतदान हो या फिर ईवीएम का मतदान, वो जो मतगणना हुई है उसमें लगातार नितिन गडकरी जो है आगे दिखाई दे रहे हैं, वो जीत की राह पर है ऐसा कहा जा सकता है। और आज हम आपको बता रहे हैं, आप मेरे पीछे देख रहे हो, ये कांग्रेस का देवड़िया भवन है। कभी जब कांग्रेस का गढ़ था विदर्भ nagpur, तब यहाँ से जो है रणनीति बनती थी, राजनीति चला करती थी आ, कांग्रेस की। लेकिन आज जो है हम देख रहे हैं कि इसी देवड़िया भवन के सामने ये जो ऑफिस है कांग्रेस कमेटी का, यहाँ पर सन्नाटा छाया हुआ दिखाई दे रहा है। ना कोई कार्यकर्ता है, ना कोई आ, कोई पदाधिकारी यहाँ दिखाई दे रहा है। आप देख रहे हो कि इसका जो है दरवाजा भी लगा हुआ है, पूरा सन्नाटा यहाँ छाया हुआ है। हम देख रहे हैं कि तीसरी बार हो सकता है नितिन गडकरी nagpur से हैट्रिक कर रहे होंगे और हम देख रहे हैं कि लगातार वो आगे बने हुए हैं। विकास ठाकरे जो उनके विपक्ष में थे, प्रत्याशी थे सांसद पद के लिए, हाँ, वो कांग्रेस से आते हैं और हम देख रहे हैं कि कांग्रेस के कार्यालय के बाहर इस तरह से आज जो है सन्नाटा छाया है। इसी से एक अंदाजा आता है कि कहीं ना कहीं हार का सामना विकास ठाकरे करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कभी यही वो कांग्रेस का ऑफिस था, यहाँ से राज्य की जो है कांग्रेस की रणनीतियां बनी कर, बना करती थी। विदर्भ था, nagpur था, ये कांग्रेस का गढ़ माना जाता था, लेकिन अब वो गढ़ बीजेपी का हो चुका है और तीसरी बार हैट्रिक करने जा रहे हैं नितिन गडकरी nagpur से। आ, और हो सकता है मंत्री पद भी उन्हें मिल सकता है, लेकिन जो, जो जीत का दावा कर रहे थे विकास ठाकरे, उनकी हार होते हुए कहीं ना कहीं दिखाई दे रहे हैं और उसी का ये सन, सन्नाटा जो है ऑफिस में कार्यालय के सामने दिखाई दे रहा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN NEWS nagpur।